नमस्कार साथियों, कॉलेज एडमिशन को लेके आप लोगों के लिए एक अपडेट है, क्योंकि कल बहुत सारे स्टूडेंट्स को समस्या आ रही थी, कभी वेबसाइट नहीं चल रही थी तो कभी पोर्टल नहीं खुल रहा था। तो कॉलेजों में जो दाखिले हैं उनके लिए जो विद्यार्थी अब अप्लाई कर सकते हैं 24 तारीख तक ऑनलाइन आवेदन की जो तिथि है वो बढ़ा दी गई है। इसके बारे में छोटी सी अपडेट आप लोगों को मैं बता देता हूँ। कॉलेज में दाखिलों के लिए हो रहे जो आवेदन के अंतिम दिन की अगर हम बात करें तो हायर एजुकेशन यानी कि उच्चतर विभाग की पोर्टल ने जवाब दे दिया था। कभी वेबसाइट ही नहीं खुली तो कभी पोर्टल नहीं चला। दिन भर विद्यार्थी परेशान रहे। शाम होते होते हायर एजुकेशन की तरफ से विद्यार्थियों और महाविद्यालयों की तरफ से ढेरों शिकायतें पहुंच गई, जिसके बाद देर शाम ने विभाग ने अंतिम तिथि बढ़ाने का निर्णय ले लिया। यानी कि अब विद्यार्थी 24 सितंबर तक दाखिलों के लिए आवेदन कर सकेंगे। इसके अलावा आईटीआई में विद्यार्थी 28 सितंबर तक आवेदन कर सकते हैं और जिले के 24 महाविद्यालयों में हो रहे दाखिलों की अगर हम बात करें तो कुल 24 महाविद्यालयों में दाखिलों के लिए ऑनलाइन प्रक्रिया चल रही है। सोमवार शाम तक सभी महाविद्यालयों में साढ़े छत्तीस हजार से अधिक विद्यार्थी दाखिलों के लिए आवेदन कर चुके हैं। तो ये हम बात कर रहे हैं हिसार की बात कर रहे हैं। अलग अलग डिस्ट्रिक्ट की आपकी अलग अलग रिपोर्ट मिलेगी, लेकिन अभी आप लोगों किसी भी डिस्ट्रिक्ट से हो तो ऑनलाइन अगर आपने फॉर्म अप्लाई नहीं किया है तो वो आप 24 सितंबर तक कर सकते हो कॉलेज एडमिशन्स के लिए। इस वीडियो में छोटी सी अपडेट के साथ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you, have a good day.